सबसे पहले बात मुख्यमंत्री बजनलाल की जो आज किसान के घर पहुंचे एक किसान के घर पहुंचे सीम बजनलाल बाबुलाल डागर के घर पर सीम ने पहुंचकर भोजन किया बाजरे की रोटी और चट्मी भोजन में शामिल थी किसान बाबुलाल बोले बाजरे का चूर्मा बनवा दें तो सीम भजनलाल ने कहा जो घर में बना वही भोजन करवाईए जो घर के लोगों ने खाया वही खाएंगे सांसद रामचरन बोरा और विधाय केलाश वर्मा भी उनके साथ मौजूद रहे रिजेश लाटा, आनंद शर्मा, कमल चौदरी भी उनके साथ मौजूद रहे मुखेवंतरी भजनलाल शर्मा आज एक किसान के घर पर पहुंच गए बाजरे की रोटी, चटनी खाई किसान ने जब सूबे के मुख्या को अपने घर पर देखा तो किसान ने पूछ डाला कि साहब क्या खाएंगे इस पर सीम भजनलाल ने बहुत ही सादगी से जवाब दिया कहा जो घर के लोगों ने खाया वही खिलवाईए जो घर पे बना है वही लाईए इस दोरान उनके साथ कई प्रमुक चहरे पार्टी से जुड़े हुए संगठन से जुड़े हुए कई प्रमुक चहरे उनके साथ मौजूद थे और ये तस्वीर आ टीवी स्क्रीन पर उस वक्त की जब मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा पहुंचे किसान के घर दूसरी तस्वीर जब मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने आप पहुंच कर देशी खाने का लुथ उठाया है जाइका लिया किसान के घर का के बने खाने